वेल्कम तो माइचैनल तोड़े इस साटर्डड़े और फाइव क्लोक इन न मॉनिंग तो आज का मेरा जो मॉनिंग का रूटेंग है मैं प्रिविएस वीडियो से आप लोग इसे सेयर की थि कि जब साटर्ड़े का मॉनिंग का बलग में बनाऊंगी मुझे इFlag मिलने के लिए वर्णिक में तएक प्रायब में नहीं मिलता है तो Saturday को मैंछे थोड़ा प्रेशी कम रहता है इसलिए आज में मौनिंग का बलग वनाने वाली हूँ घर का ज़े जो काम है मुझे इंसी जो जाने से पहले वो सब में आप लोगों के साथ स्याय करने वाली हो तो आज कब लग को अंजय करते हैं तो सबसे पहले में आक्वावेट से पानी भर लोगी आज पूरे दिन के लिए तो सबसे पानी भर लोगी आजय करते हैं अब टाइम हुआ है फाइब थर्टी नहीं फाइब थर्टी नहीं फाइब ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइब हुआ है तो बाहर का नजारा आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है कि गेट के बाहर चलते हैं और देखते हैं कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा और यहां पर हम रहते हैं ग्राउंड फ्लोर में और फ्रस्ट फ्लोर में जो ओनर है बो रहते हैं और यह रेंट का घर है हमारा क्यूंकि आइट के अंदर अभी तक तो इंस्टिट्स कलर के लिए घर नहीं बनाया गया है इसलिए हम यहां पर रेंट में रहते हैं लेकिन 5,000 रूपीज आइटी पे करते हैं उसके लिए तो चले मैं आपको यह बाहर जो जो पोद ही हमने लगाए हैं वो अब मैं आप सुपर दिखा रही हूं यह हमारा तुलसी का प्लांट पुजा के लिए और यह वाला है मेरे अलोवेरा का प्लांट हर सुबा में एक छोटा सा पीस अलोवेरा अपनी फेस पे अपलाई करती हूं तो यहीं से लेकर यह मेरा प्लांट है बहुत अच्छा ग्रोव किया है और इस साइड में यह जो पेड़ है इससे हम पुजा के लिए फूल लेते हैं छोटा वाला म्यांगो का पेड़ है और यह है मेरी गोल्ड का पेड़ इस वान तो अब यह अंदर चलते हैं और लंच वक्स लंच वक्स तो मैं आज लंच नहीं लोगी क्योंकि आज में जल्दी चली आओंगी मेरी इंलाव सभी आये हुए हैं फादर इंलाव मदर इंलाव उन लोग का समर वैकेशन चल रहा है इसलिए तो मैं एक बज़े इंसीचुट से चली आओंगी और आके अपना लंच यहां पर करूंगी लेकिन मेरी हजबेन नहीं आपाएंगे इसलिए उनके लिए आज मैं बनाने वाली हूं ओनियन का पराथा तो वह मैं आप लोग को दिखाती हूं उसके बाद में थोड़ा एक्सराइस करूंगी फिर फ्रेस होके इनसी चूट जाओंगे पराउंड 730 तो एट तो यह घर हम जहां पर होते हैं यह हैं ड्राइंग रूम हाप पाट में अब देख चुके होंगे घर को लेकिन आज मैं आप लोग को फूल देखाती हूं मेरा घर थोड़ा ताइम है आज मेरे पास यहीं ड्राइंग ड्रूम यहां पर हमने लगाए है हमारे मैरेस के फोटोस एक पीस डेकोरिटिव पीस है और अभी हम जा रहे हैं डाइनिंग के तरफ तो आप देख सकते हैं मेरे डाइनिंग टेबल कितना बिखरा हुआ पड़ा है सब लोग अच्छे हैं इसलिए सही पड़ा है तो यह मुट कपड़े सुखाने का और इसके बगल में यह रूम है हुजा का रूम इसके स्टिक साइड में मेरे बेट रूम है और मेरे हजबन को देखिए सुबा सुबा उटकर गाना सुन रहे हैं और यहां पर तो बहुत सार वीडियो में ने सुट कर चुकी हूँ तो आप देख चुके होंगे फूरा रूम को फिर भी और एक बार में दिखा देखते हू यहां पर हमारे सारे वुक्स रखे गए है और यह है हमारा वाश्रूम पर इस साइड में और एक रूम है मेरी सिस्टर इनलाव वो बैटके पढ़ाई कर रही थी मुश्कान और यह है मेरा कीचेन तो बहुत ही छोटा है रेंट का घर है इसलिए बहुत ही छोटा कीचेन मिला है फिर भी ताड़िजस्ट करना पड़ेगा यहां पर सारे सामान में इसे ही रखे हुए है सजा के पानी के बड़ल है सुबा सुमा में भर लेती हुए फिर नेक्स डे सुबा और यही मेरे कीचेन के साहरे सामान है और यह उटिंसल का र्याक तो अब तब आप रिसे भी वीडियो में सब कुछ देख चुके हैं इसे बहुत देख चुके हैं आप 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 का अल्मोस्ट 20-30% काम कम्प्लीट हो चुका है जैसे कि जाड़ू लगाना डस्ट बीन खेगना और आक्वागट से पानी बरना बोसुब कम्प्लीट हो चुके हैं और मैं अभी अपने हस्बेन के लिए बनाऊंगी लंजबक्स ओनियन के पराथे उसके साह भी बाकी कुछ काम है जैसे कि यह मेरा जिंजर गार्लिक का पेस्ट पूरे उट्टेले बनाना है और उच मसरूम से मेरे पास बचा हुआ कल्गा उसको फ्राइ कर दिनी नहीं करते हैं जैसे कि लंच और बेकफास्ट और बिनार हो उससे हापना और विफर ले सकते हलका गुनगुना पानी के साह तो आप डाइलिस्टी सिस्टम भी बहुत अच्छा रहे हो उसके साथ आपके हेल्पी तो भी अच्छा घाइप्ट आएगा तो मैं अभी लेती सिक्स नहीं हुआ अभी अभी लेटे तो सेवें तक में अपना ब्रेकफास्ट कर लूँ तो चलिए आज के सारे काम सुरू ये मेरा उनियन पराठे के लिए स्टॉफिंग्स रेडी हो चुके हैं इसमें है कटे हुए प्याच थोड़ा नमत थोड़ा चाट मसाला ग्रीन ज करेंगे करेंगे आज करेंगे आज किचंड वाक्स अरोबर तो दोड़ी मस्रूम स्प्राइ इस रेडी बिंग्ण निज रेडी और माइं जिंजर गार्लिक पेस्टी जर्स रेडी आज मुस्त अल्स तो लोड़ा इसमेंड के लंच बक्स पी रेडी होगे पराठा काचा दाचा और यहां पर बरतन भी सब कुछ दूल गए हैं ग्यास भी क्लीन है मेरे किचन के सारे वाक्स कंप्लीट हो चुके हैं तो अभी मैं जाओंगी फ्रेस होके नहां दोके फिर पूजा करूंगी इसके बाद ब्रिकफास्ट करके इंसी चोट के लिए जाओंगी जाओंगी एक्षिए कैस के लिए प्राइब झाल में जाओंगी प्र बाद्टा के लाद़ हो गिसा वड़ करका दोग्हिं जाओशिए अच्वालmachen है कर दो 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 मुनी बुति नितरं जूटिस कर दो कर दो और जिर जूब कर दोग जूब कर दो, जूब कर दो को, विस्ट रूब है माइ मॉनिंग रूटीन इस ओवर अभी मैं इंसिटूट जाने वाली हूँ और आप लोग के साथ मैंने स्यार किया कि मैंने सुभाव पांच बजे से लेकर अभी इट बजने वाले हैं क्या क्या मैंने रूटीन किया और मैं अभी अपना ब्रेक्फास्ट लोंगी इसके बाद मैं इंशिट के लिए चले जाऊंगी यह ब्लग में ही पर एंड करूँ तो ठीक है आज का बला कही ही पर एंड करते हैं और आप मेंचे कमेंट करके जरूर बताएगा आपको यह बारा झाले किसा बधने रहा बाले